नमस्कार। शनिदेव सभी ग्रहों में सबसे मंद गति से चलने वाले ग्रह हैं, जो एक से दूसरी राशि में जाने के लिए करीब ढाई वर्षों का समय लगाते हैं। वैदिक jyotish शास्त्र में शनिदेव को न्याय और कर्म के कारक ग्रह माना गया है। शनिदेव व्यक्तियों को उनके कर्मों के आधार पर ही शुभ अशुभ फल प्रदान करते हैं। इसलिए जब जब शनिदेव rashi parivartan करते हैं या चाल बदलते हैं तो इसका व्यापक प्रभाव सभी राशि के जातकों के ऊपर पड़ता है। वर्तमान में शनिदेव राशि बदलकर कुंभ राशि में विराजमान है। इस वक्री चाल के दौरान शनि की गति धीमी हो जाती है और वे एक राशि में कुछ समय बिताकर फिर से पिछली राशि में लौटते हैं। इस समय के दौरान कुंभ राशि के जातकों को अपनी करियर, व्यापार, संबंध और वित्तीय मामलों में कुछ बदलाव का सामना करना पड़ सकता है। शनि वक्री का प्रभाव विभिन्न पहलुओं पर पड़ता है। करियर की दृष्टि से देखें तो कुंभ राशि के जातकों को अपने काम के मामले में थोड़ी सतर्कता बरतनी चाहिए। नई परियोजनाओं की शुरुआत से पहले सावधानी बरतनी चाहिए और पूर्णता के लिए मेहनत करनी चाहिए। संबंधों की दृष्टि से पार्टनरशिप और संगठनात्मक मामलों में कुछ अड़चनों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए सही संबंधों को सामर्थ्यपूर्ण बनाए रखने के लिए समय और प्रयास दोनों का प्रयास करना आवश्यक हो सकता है। वित्तीय मामलों में भी शनि वक्री के दौरान कुछ सतर्कता बरतनी चाहिए। बचत और निवेशों पर विचारशीलता बरतनी चाहिए और ध्यान देना चाहिए कि वित्तीय लेन देनों में कोई गड़बड़ी न हो। यह समय अच्छा हो सकता है अगर आप वित्तीय प्रबंधन में सतर्क रहेंगे और संचय और निवेश की योजनाएं बनाएंगे। यदि आप कुंभ राशि के जातक हैं तो शनि वक्री के दौरान संतुलित और उचित नियमित व्यायाम और मेधावी आहार का सेवन करना आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। यह आपकी शारीरिक और मानसिक स्थिति को सुधारने में मदद कर सकता है और आपको इस प्रक्रिया के दौरान स्थिरता और स्थायित्व देगा। शनि वक्री के दौरान धैर्य और संयम बरतना महत्वपूर्ण होता है। इस समय में आपको व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन के क्षेत्र में थोड़ा अधिक सतर्क और समर्पित रहने की आवश्यकता हो सकती है। संघर्षों और चुनौतियों के मुकाबले में संयम और स्थिरता रखने से आप अधिक सफलता की प्राप्ति कर सकते हैं। शनि वक्री का प्रभाव कुंभ राशि के जातकों के लिए एक नए अवसर और संघर्षों की ओर एक नई यात्रा की शुरुआत का संकेत हो सकता है। यह समय थोड़े चुनौतीपूर्ण हो सकता है, लेकिन यदि आप इसे सावधानीपूर्वक और संयम से सामना करें तो यह आपके व्यक्तिगत और पेशेवर विकास के लिए एक महत्वपूर्ण मौका बन सकता है। कुंभ राशि के जातकों को अपनी राशि के विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए सतर्क रहना चाहिए। शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक अभ्यास को अपनाएं और अपने कर्मों में सत्य, ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठा को बनाए रखें।